Good morning to all my dear students and faculty members of various colleges of Rajasthan uh, who are watching the channel of Lohia College Churu. हाँ, आज का जो मेरा व्याख्यान है ये entomology के क्लासिफिकेशन पे फोकस रहेगा। हाँ, इससे पूर्व में दो व्याख्यान मैंने insect क्लासिफिकेशन पे डिलीवर किए हैं, जिसमें एक क्लास इंसेक्टा का जनरल क्लासिफिकेशन जिसमें सभी ऑर्डर्स को इंक्लूड किया था, और क्लास इंसेक्टा के जैसे दो मेजर डिवीजन है इसमें एप्टेरिगोटा और टेरिगोटा। एप्टेरिगोटा में पंख जो होते हैं अनुपस्थित होते हैं, लेकिन टेरिगोटा में पंख जो है वो प्रेजेंट होते हैं। और टेरिगोटा को भी फिर metamorphosis के बेसिस पे दो पार्ट में डिवाइड किया है, Exopterygota और Endopterygota. Exopterygota पे मैंने पिछले व्याख्यान में मैंने आपसे डिस्कस किया है। आज का जो मेरा व्याख्यान है ये Endopterygota पे फोकस रहेगा। एंडोटेरिगोट के अंदर कौन-कौन सी ऑर्डर्स हैं और इनके मेन मेन करेक्टर्स क्या है, मेन मेन इनके एग्जांपल्स क्या है। तो मुख्य Endopterygota में नौ ऑर्डर है वो सम्मिलित किए गए हैं, Coleoptera, Strepsiptera, Neuroptera, Mecoptera, Diptera, Siphonaptera, Trichoptera, Lepidoptera और Hymenoptera. ये जितने भी ऑर्डर्स हैं इन सभी की नॉमेनक्लेचर पंखों की बेसिस पे है। हर ऑर्डर के insect में पंखों में पर्टिकुलर स्पेशलिटी होती है। कोई पंख मोटे होते हैं, कोई मेम्ब्रेनस होते हैं, कोई जाल के समान होते हैं, कोई ट्रांसपेरेंट होते हैं, कोई सेमी ट्रांसपेरेंट होते हैं। तो पंखों की बेसिस पे इन सभी का जो है वो क्लासिफिकेशन किया गया है। तो ओवरऑल नो ऑर्डर इस के अंतर्गत सम्मिलित है। इन सभी ऑर्डर के मेन करेक्टर्स और एग्जांपल मैं आपसे शेयर करूंगा। First order is Coleoptera. Coleo means sheath या कोई हार्ड आवरण हो, प्टेरा मीन्स wing. तो शीथ के समान जो पंख होते हैं इसलिए इनको कोलियोप्टेरा के अंतर्गत रखा गया है। Body minute to very large, शरीर छोटे से बड़े आकार का होता है। हार्ड बॉडीड, लार्वी कंपेंडिफॉर्म और स्क्रेबिफॉर्म या वर्मीफॉर्म प्रकार के होते हैं। प्यूपी है वो एक्सरेट प्रकार की होती है। इसमें भी एक आगे एक चैप्टर आएगा, types of larvae, types of pupae. तो ये लार्वी की टर्मिनोलॉजी है, किस तरह की इसके अंदर लार्वी है, किस तरह की प्यूपी है। इसमें एक व्याख्यान में टर्मिनोलॉजी पे भी दूँगा क्योंकि आ, कुछ बच्चों से फीडबैक आ रहे हैं कि सर ये टेक्निकल टर्म्स जो है समझ में नहीं आ रहे हैं, लेकिन सिलेबस के अकॉर्डिंग हमें चलना पड़ता है और आपके फर्स्ट यूनिट में insect का क्लासिफिकेशन है, सेकंड यूनिट फिर ऑर्डर का डिटेल क्लासिफिकेशन है फैमिली तक, इसलिए क्लासिफिकेशन बाद में एक जनरल व्याख्यान में टर्मिनोलॉजी पे आपको शेयर करूंगा। Mouth parts chewing type, prognathous. Prognathous का मतलब क्या होता है? जब हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन तीनों 180 डिग्री में हो, यानी एक ही सीध में हो, एक लाइन में हो। सम फॉर्म्स आर हाइपोग्नेथस, कुछ में हाइपोग्नेथस पोजीशन है। हाइपोग्नेथस में क्या होगा? हेड और थोरेक्स के बीच में 90 डिग्री का एंगल है। लार्वी में च्यूइंग टाइप के माउथ पार्ट्स होते हैं। Eyes and ocelli, compound eye present होती है या एब्सेंट होती है। ओसिलाई एब्सेंट होती है, लेकिन लार्वा में कंपाउंड आई एब्सेंट है, लेकिन लेटरल ओसिलाई प्रेजेंट है। एंटीना वेरिएबल प्रकार की होती है, लार्वा में स्मॉल साइज की होती है, small in larva. Wings, fore wing sclerotized, अग्रजोड़ी पंख है वो बहुत हार्ड होते हैं, स्क्लेरोप्रोटीन्स के बने होते हैं। It is in the form of elytra. Elytra का अर्थ है जब अपारदर्शी कोई पंख हो, बहुत हार्ड हो, सख्त हो, उस तरह के पंख को एलिट्रॉन का नाम दिया जाता है। That protect hind wing at rest, जो रेस्टिंग पोजीशन में हाइंड wing को प्रोटेक्ट करती है, बॉडी को प्रोटेक्ट करती है। Some flightless with fused elytra, कुछ फ्लाइटलेस जो कोलियोप्टेरा के insect है उनमें दोनों जो पंख है वो फ्यूज्ड होते हैं आपस में। But few species are wingless, कुछ स्पीसीज है वो पंख विहीन भी होती है। लार्वी लेग जो है वो कर्सोरियल टाइप के है, कर्सोरियल मतलब यो दौड़ लगाने वाले। सम अडेप्टेड फॉर स्विमिंग, कुछ insect में टांगे है वो तैरने के लिए अनुकूलित होती है, क्योंकि कुछ बीटल्स होती है जो पानी के अंदर भी पाई जाती है, एक्वेटिक बीटल्स है जैसे डाइविंग बीटल्स है, उनके पंख जो होते हैं तैरने के लिए मॉडिफाई हो जाते हैं। फॉर डिगिंग, कुछ insect है, कुछ बीटल ऐसी है जो ज़मीन में गड्ढे खोदने में काम में आती है, तो उनके हाथ जो होते हैं अपने अपने, अपने ह्यूमन फिंगर की तरह जैसे अंगुलियां होती है उस तरह की इनकी स्ट्रक्चर होती है इसमें। Larvae with six legs, some larvae are legless, कुछ लार्वी में पंखविहीन होते हैं। Abdomen, larvae with posterior pair of prolegs, usually a pair of spiracle on each of the first abdominal segment. तो एब्डोमेन के फर्स्ट जो एट सेगमेंट है उनमें एक जोड़ी स्पाइरेकल्स पाए जाते हैं, प्लस वन और टू पेयर ऑफ थोरेक्स। कई बार थोरेक्स के जो सेगमेंट है उनके अंदर भी स्पाइरेकल्स जो होते हैं वो पाए जाते हैं। जनरल कमेंट्स में प्रोनोटम इज सिंगल, conspicuous sclerite, vermiform and scabriform. Larvae are often called as grub. तो बीटल्स के जो लार्वी है इनको ग्रब के नाम से जाना जाता है। इनके जो मेन एग्जांपल है, डिटेल एग्जांपल तो मैं इनका अलग ऑर्डर जब ऑल ऑर्डर डिटेल में डिस्कस करूंगा, उसमें हर फैमिली के एग्जांपल विथ फोटोग्राफ मैं आपको शेयर करूंगा। लेकिन यहाँ मेन मेन एग्जांपल मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं। इसके मेन एग्जांपल है dung beetles, jewel beetles, tiger beetle, ground beetle, blister beetle, firefly. Firefly है ये जुगनू जैसे होता है। ब्लिस्टर बीटल इसको फाला मास्टर भी बोलते हैं। टाइगर बीटल है, इसकी स्किन पे है येलो स्पॉट जैसे होते हैं। जेवेलिक बीटल्स होती है, इसको गांव में लड़कियां जो होती है अपने अंगूठ अंगुलियों के अंदर है, अंगूठी की तरह, रिंग की तरह इनको पहनती है। डंग बीटल्स है, ये पॉपुलर है खेतों में। गाय का जो डंग होता है दूसरे दिन आप जाके देखो तो उसकी खाद बन जाती है वहाँ पर। ये इसके कुछ फिगर है बीटल्स के इस ऑर्डर के। Next order is Strepsiptera. यहाँ पर स्ट्रेप्सी का अर्थ है ट्विस्टिंग। ट्विस्ट मतलब जो आपस में लिपटे हुए हो, आपस में गूंथे हुए हो। टेरा मीन्स wing. तो इसमें जो पंख हैं वो रेस्टिंग पोजीशन में एक दूसरे से सिमट जाते हैं, ट्विस्टिंग हो जाते हैं। तो ट्विस्टिंग विंग्स। बॉडी माइन्यूट आकार की होती है, माउथ पार्ट रिड्यूस्ड होते हैं, मैंडिबुलेट प्रकार के होते हैं। Eyes and ocelli compound eye present होती है नर के अंदर और फ्री लिविंग फीमेल्स में। एंटीना नर में फ्लेबिलेट प्रकार की होती है, फोर टू सेवन सेगमेंटेड होती है और some segment with lateral process, कुछ सेगमेंट में पार्श्व में परवर्ध जो है वो पाए जाते हैं। Wings in male mesothoracic wing club like, mesothorax के जो पंख है वो मुगदर के आकार के होते हैं। Similar to halteres of Diptera है, जिस तरह डाइप्टेरा में हाल्टर्स जो होते हैं बैलेंसिंग ऑर्गन का काम करते हैं। मेटाथोरेसिक विंग्स हैं वो मेम्ब्रेनस प्रकार के होते हैं, पंख के समान होते हैं विथ रिड्यूस्ड वेनेशन। इसमें सिरा विन्यास जो होता है वो रिड्यूस्ड प्रकार का होता है। फीमेल में पंख जो होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। लेग्स लार्वी और अडल्ट वो मोस्टली लेगलेस होती है और टांगे यदि होती है तो उसमें टारसाई दो से पांच सेगमेंट वाली होती है। एब्डोमेन में three to five genital pores in adult, abdomen तीन से पार, तीन से पांच जेनाइटल पोर जो है वो पाए जाते हैं। ये ट्विस्टेड wing पैरासाइट है। अब insect में पंख हालांकि खुले हैं, अब ये insect जब रेस्टिंग पोजीशन में होता है तो दोनों पंख एक दूसरे में इस तरह सिमट जाते हैं इस तरह, तो ट्विस्टिंग हो जाती है इनकी, इसलिए इनको ट्विस्टेड wing के नाम से इनको जाना जाता है।
Next order is Neuroptera. Neuro means nerve, ptera means wing. अब इसके जो पंख होते हैं उसमें जैसे डिसेक्शन अपन करते हैं एनिमल्स का, प्रॉन का, तो उसमें तंत्रिकाएँ जैसे निकली रहती है। उसी तरह इनके पंखों में जो सीरा विन्यास होता है वो देखने में इस तरह लगता है जैसे कोई नर्व का कोई नेटवर्क हो, नर्व की जैसे ओरिजिन हो रही हो, इसलिए इनको नर्व wing के नाम से जाना जाता है। Body minute to large, soft bodied, larvae campodeiform प्रकार की होती है। प्यूपी एक्सरेट टाइप के होते हैं जो सिल्क के कॉकोन के अंदर पैक रहते हैं। Mouth parts grasping type, sucking type या chewing type. Eyes and ocelli compound eye present, dorsal ocelli present और absent. Antenna generally filiform. Wings two pair similar in size, पंख दो जोड़ी होते हैं, आकार में समान होते हैं। Usually held roof like over body at rest, resting position में एक ढाल के रूप में बॉडी के ऊपर ये प्रेजेंट होते हैं। लेग्स में फाइव सेगमेंटेड टार्साई पाई जाती है। एब्डोमेन में सरसाई एब्सेंट होती है। मॉडिफाइड ओविपोजिटर प्रेजेंट होते हैं। और ये जो insect है ये वीक फ्लायर्स हैं, उड़ने में ज़्यादा ये कैपेबल नहीं है। आ, ये इनके एग्जाम्पल है डॉब्सन फ्लाई, आउल फ्लाई। अब इनके पंखों में आप देख रहे हो है, जैसे कोई नर्व का जैसे नेटवर्क हो, तंत्रिकाओं का ऐसे जाल बिछा हुआ हो, इसलिए इनको Neuroptera नाम दिया, यानी nerve wing. Next order is Mecoptera. यहाँ पर मीको का अर्थ है लॉन्ग, टेरा मीन्स wing. इनके पंख जो होते हैं वो बड़े आकार के होते हैं, लंबे होते हैं। Body small to medium size, fragile, larvae cruciform, pupae exarate प्रकार की होती है। माउथ पार्ट्स चिविंग प्रकार के होते हैं। At apex of prostomium, larvae में माउथ पार्ट है वो चिविंग टाइप के होते हैं। Eyes and ocelli compound eye present, ocelli zero to three on dorsal surface, dorsal ocelli zero से तीन होती है। एंटीना लंबी और फिलीफॉर्म प्रकार की होती है, लंबी है और फिलामेंट के जैसी है, तंतु के समान, धागे के समान, इसलिए इसको फिलीफॉर्म का नाम दिया है। Wings two pair and membranous, commonly with dark spot, पंखों में डार्क स्पॉट पाए जाते हैं। ये आप पंख देख रहे हो, इसके अंदर ये काले काले जो स्पॉट्स हैं इसके अंदर। टांगे लंबी होती है, सिलेंड्रिकल होती है, टारसाई फाइव सेगमेंटेड होती है। एब्डोमन लंबा होता है, सिलेंडर होता है, बेलनाकार होता है। जेनाइटेलिया प्रोमिनेंट है। Last segment in male carried upright position like a scorpion. तो नर में एब्डोमन के जो लास्ट सेगमेंट है वो ऊपर की तरफ डायरेक्टेड रहता है और ऐसा लगता है जैसे कोई बिच्छू का जैसे एब्डोमन वाला पार्ट हो। शॉर्ट सरसाई प्रेजेंट। तो इस ऑर्डर के जो मेन एग्जांपल है उसमें स्कॉर्पियन फ्लाई है वो आती है। इस फिगर में आप देख रहे हो इनके जो ये जो एब्डोमेन है ये स्कॉर्पियन की तरह यूँ अपराइट है। तो स्यूडो टाइप <clears throat> की ये इमेज है, दिखने में बिच्छू के जैसी है, लेकिन ये एक्चुअली में बिच्छू नहीं है, स्कॉर्पियन नहीं है, इसलिए इनको स्कॉर्पियन फ्लाई का नाम दिया है। Next order is Diptera. Di means two, ptera means wing, two wings. Body minute to large, larvae legless होती है। प्यूपी ऑब्डेक्ट या कॉर्कटेट टाइप की होती है। माउथ पार्ट्स में अडल्ट्स में अनेक प्रकार के मॉडिफिकेशंस पाए जाते हैं और ये माउथ पार्ट सकिंग टाइप के होते हैं, सकिंग के लिए अडेप्टेड होते हैं, चूसने के लिए। लार्वी में various modification of mandibulate mouth parts, larvae में विभिन्न प्रकार के मैंडिबुलेट माउथ पार्ट्स पाए जाते हैं। Eyes and ocelli compound eye present, three dorsal eye present in most members, antenna variable प्रकार की, wings one pair membranous, metathoracic halteres पाए जाते हैं, सेकेंडरीली एपरेटर्स होते हैं, यानी प्राइमरी रूप से तो इसमें विंग्स हैं लेकिन बाद में इनके पंख जो होते हैं वो झड़ जाते हैं, तो सेकेंडरीली ये विंगलेस है। लेग्स में फाइव सेगमेंटेड टार्साई होती है, एब्डोमेन में सरसाई प्रेजेंट अथवा एब्सेंट। इस ऑर्डर के जो मेन जो एग्जाम्पल है इसमें सैंड फ्लाई इसके अंदर इंक्लूड है, जितने भी मॉस्किटो है, मच्छर है वो इसमें इंक्लूड है। और मच्छरों के जो मुखांग हैं वो भेदने वाले, चूसने वाले होते हैं, जो बॉडी के अंदर ये पंक्चर करते हैं, फिर फ्लूइड जो होता है, ह्यूमन है तो मान लीजिए ब्लड चूसेंगे, प्लांट्स है तो प्लांट में जाइलम का जो फ्लूइड होता है उसको ये चूसते हैं, तो दे आर फाइटोफेगस भी है और सैंगिवोरस टाइप के भी है। Next order is Siphonaptera. यहाँ पर आप ध्यान रखें एप्टेरा शब्द आ रहा है, बाकी जितने भी ऑर्डर है इसमें पटेरा शब्द आ रहा था, इसमें aptera, A means absent, siphono means tube like, तो siphon means tube, aptera means wingless. तो ट्यूबलेस है, ट्यूब के आकार के हैं, विंगलेस है, और पंख जो होते हैं इनमें जनरली मॉडिफाई हो जाते हैं, जो इनको एक तरह से एब्सेंट के रूप में मानते हैं इसमें। Body minute to small, adult mostly hard bodied, adult में हार्ड बॉडीड होती है, बायलेटरली ये कंप्रेस्ड होते हैं, मैनी पोस्टीरियरली डायरेक्टेड स्पाइन, कुछ में पीछे की तरफ निर्देशित छोटे स्पाइन जो होते हैं वो पाए जाते हैं। लार्वी वर्मीफॉर्म प्रकार की होती है, प्यूपी एक्सरेट प्रकार की होती है और सिल्क के कॉकोन के अंदर ये पैक रहती है। माउथ पार्ट अडल्ट्स में पर्सिंग और सकिंग टाइप के होते हैं, लार्वी में ये च्यूइंग प्रकार के होते हैं। Eyes and ocelli compound eye absent, Two lateral ocelli present, in some cases they are eyeless, कुछ केस में आंखें अनुपस्थित भी है। Antenna short with antennal grooves, antenna छोटी होती है और उसके अंदर एंटीनल खांच जो होती है वो पाई जाती है। विंग्स लैकिंग, पंख अनुपस्थित हैं। All flies are secondary Lepters, जितने भी फ्लियाज हैं चाहे वो रेड फ्लिया हो चाहे वाटर फ्लिया हो, वो पंख विहीन होते हैं। लेग्स में coxae modified for jumping in most species, most species में कॉक्सी जंपिंग के लिए मॉडिफाई हो जाती है। टार्साई फाइव सेगमेंटेड होती है। एब्डोमेन में मेल जेनाइटेलिया जटिल होते हैं in animal kingdom. Animal kingdom में सबसे जटिल जो जेनाइटेलिया है वो इस ऑर्डर के insect में पाए जाते हैं। One pair of two segmented clasper, two segmented clasper की एक जोड़ी इसके अंदर पाई जाती है। ये फ्लियाज का एग्जांपल, फ्लियाज का फिगर यहाँ पर दिखा है। इनको पिशु, पिशु भी बोलते हैं इनको। Next order is Trichoptera. Tricho means hair, ptera means wing. तो इनके जो पंख हैं वो रोम सदृश होते हैं, बालों के समान होते हैं। Body is small to medium, sombre colour, larvae eruciform होती है, प्यूपी एक्सरेट टाइप की होती है। माउथ पार्ट्स अडल्ट में some non feeding in adult stage, उस अडल्ट में नॉन फीडिंग टाइप के जो अडेप्टेड माउथ पार्ट्स हैं वो पाए जाते हैं। They are adapted for imbibing the fluid, fluid के अधिशोषण के लिए इम्बाइबिशन, जैसे पौधों में इम्बाइबिशन होता है तो उस तरह ये फ्लूइड जो होता है उसको चूसने के लिए, उसको इम्बाइब करने के लिए ये मॉडिफाई हो जाते हैं। मैंडिबल्स पुअरली डेवलप्ड, मैंडिबल अल्प विकसित होते हैं। लार्वी में च्यूइंग टाइप के माउथ पार्ट्स पाए जाते हैं। Eyes and ocelli compound eye present, compound eye है वो पाई जाती है। जीरो और थ्री डोर्सल ओसिलाई प्रेजेंट, डोर्सल ओसिलाई तीन होती है या एब्सेंट होती है। Antenna setaceous to filiform, antenna setaceous प्रकार की या फिर फिलामेंट के जैसी होती है। विंग्स दो जोड़ी जो कि मेम्ब्रेनस प्रकार के हैं। हाइंड wing फोर wing से चौड़ा होता है। Covered by modified hairs, modified hair के द्वारा आवृत रहता है, है जैसे सीटी। Held roof like over body at rest, विश्रामावस्था में पूरी बॉडी के ऊपर रूफ के समान ये पंख जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। लेग्स में लेग समवाट थिन, टांगे हैं वो जनरली पतली होती है, लॉन्गर लंबी होती है। टार्साई फाइव सेगमेंटेड होती है। एब्डोमेन में एडिगस और क्लैस्पर प्रेजेंट होता है। एडिगस जो कि एक तरह का इसका एक्सटर्नल जेनाइटेलिया है। ये फोटोग्राफ जैसे दिखा है कैडिस, कैडिस फ्लाई का, तो इस ऑर्डर में कैडिस फ्लाई है, insect है, वो इसके अंदर शामिल किए गए हैं। Next order is Lepidoptera.
Lepido means scale, ptera means wing. तो इनके जो पंख हैं वो शल्क के जैसे होते हैं, scale scale wings. Body minute to very large, covered with scales, diverse colour pattern. क्योंकि इस ऑर्डर के अंदर तितलियां हैं, मॉथ है, वो इसके अंदर इंक्लूड है, और तितलियों के अंदर देखा होगा हजारों तरह के कलर पैटर्न्स पाए जाते हैं। Larvae eruciform, pupae generally obtect type, mouth parts in adult generally long, sucking proboscis, primitive members are mandibulate. In larvae it is vestigial, but in some larvae it is strong and chewing type. Eyes and ocelli, large compound eye present, ocelli 0 or 2, stigmata on lateral side, lateral side में स्टिमेटा पाए जाते हैं। एंटीनी प्रोमी, प्रोमिनेंट, वेरी इनफॉर्म, अलग-अलग, uh, रूपों की जो एंटीना है, uh, वो इसके अंदर, uh, पाई जाती है। Wings 2 pair, membranous, covered with scales, scale से ढके रहते हैं। Large in proportion to body, शरीर के लंबाई की तुलना में पंख बड़े होते हैं। फ्यू क्रॉस वेन, कुछ क्रॉस वेन भी पाई जाती है। क्रॉस वेन वो होती है जो लॉन्गिट्यूडनल वेन्स को जोड़ती है। सम आर विंगलेस, कुछ इंसेक्ट पंखविहीन भी होते हैं। Fore wing is larger than hind wing, अग्र पंख है वो पश्च पंख की तुलना में बड़ा होता है। लेग्स में 5 सेगमेंटेड टार्साई प्रेजेंट। लार्वी में 3 जोड़ी ट्रू लेग्स पाए जाते हैं। In abdomen cerci is absent. Larvae with 5 pairs of false leg, larvae में 5 जोड़ी मिथ्या टांगे हैं वो पाई जाती है, जो 3 टू 6 सेगमेंट अथवा 10वें सेगमेंट तक प्रेजेंट होती है। Apex of each leg is with tiny hooks, टांगों का जो एपेक्स है, टॉप वाला पार्ट है, उसमें छोटे कांटे के समान, हुक के समान रचनाएं पाई जाती है। ये इसमें इंसेक्ट दिखाएं, इसमें बटरफ्लाई है जैसे, ये स्फिंक्स मोथ है, ये स्कीपर्स है। Next order is Hymenoptera. Hymeno means membranous, ptera means wing. तो मेम्ब्रेनस wing जो होते हैं वो इन इंसेक्ट्स में पाए जाते हैं। Body minute to very large, larvae usually legless with distinct head, some eruciform with legs and prolegs. Pupae X-ray type की होती है, usually in a cocoon, cocoon के अंदर प्रेजेंट रहती है।
Mouth parts chewing to lapping type और सकिंग टाइप। क्यों बटरफ्लाई है ये फ्लावर के नेक्टार को जैसे चूसने का काम करती है, इसलिए इनके मुखांग हैं वो चूसने वाले भी होते हैं। Eyes and ocelli large compound eye present, three dorsal ocelli present, antenna filiform and geniculate. Geniculate होते हैं माला के मणिये की जैसे, माला के मणियों की जैसी और थोड़ी सी बैंड एंटीना हो उसको जेनिकुलेट एंटीना का नाम दिया जाता है। हाँ, wings two pair and membranous, hind wing smaller than fore wing. पश्च पंख है वो अग्र पंख की तुलना में छोटे होते हैं। Legs five segmented. In abdomen, in Apocrita propodeum is fused with metathorax. Propodeum metathorax के साथ फ्यूज रहता है। Constricted posterior in the form of petiole. तो इन insect में थोरेक्स और एब्डोमेन के बीच में <clears throat> थोरेक्स होता है बहुत ही एक पॉइंटेड स्ट्रक्चर के अंदर जैसे कन्वर्ट हो जाता है, और ये पॉइंटेड जो नैरो रीजन है इसको पेटियोल बोलते हैं। पोस्टीरियर पार्ट है स्टिंग एपरेटस इन सम, और एब्डोमेन का जो लास्ट पार्ट है उसके अंदर स्टिंग एपरेटस पाए जाते हैं, जैसे वेस्पा के अंदर है, मधुमक्खी के अंदर है। और इस ऑर्डर के अंदर जो मेन insect इंक्लूड है उसमें चींटियां जितनी भी हैं, ants, बीज, मधुमक्खी, वास्प, ततैये जो होते हैं, इसके अलावा सो फ्लाइश। ये फिगर आप देख रहे हो, ये जैसे आंट का जैसे चित्र है, ये हनीबी का चित्र है, ये पेपर वास्प का जैसे चित्र है, डायग्राम है। तो ये कुल मिला के नो ऑर्डर इस Endopterygota के अंदर इंक्लूडेड है। और आपके फर्स्ट यूनिट में जनरल क्लासिफिकेशन के ये तीन व्याख्यान है वो कंप्लीट है, और पहले यूनिट है ये कंप्लीट है। फर्स्ट यूनिट में जनरल क्लासिफिकेशन है जिसमें क्लास इंसेक्टा क्या है, इंसेक्टा में क्या क्या लक्षण है, और इसके अंदर एप्टेरिगोट और टेरिगोट्स, टेरिगोट के भी दो पार्ट है, एक्सोटेरिगोट, एंडोटेरिगोट। अब सेकंड यूनिट में इंडिविजुअल ऑर्डर्स आएंगे और वो क्लासिफिकेशन आपके फैमिली तक कोर्स में है। तो आपके करीब आठ ऑर्डर आपके कोर्स में है, जिसमें ऑर्थोप्टेरा है, Hymenoptera है, Lepidoptera है, आइसोप्टेरा है, Strepsiptera है। तो इन आठ ऑर्डर का डिटेल जो क्लासिफिकेशन है अप टू फैमिली वो अपन नेक्स्ट व्याख्यान में, नेक्स्ट वीक में मैं आपसे शेयर करूंगा।
और क्लासिफिकेशन के इन पीपीटी के आप स्क्रीनशॉट लेके या इनको बार बार देख के आप अपने नोट्स तैयार करें, क्योंकि आपका हर महीने टेस्ट भी होगा और आपका जो पहला टेस्ट है वो इस जनरल क्लासिफिकेशन पे ही फोकस रहेगा। इसलिए हम जो भी वीडियो, जो भी मॉड्यूल आपके व्हाट्सएप ग्रुप पे, यूट्यूब पे, फेसबुक पे हम अपलोड करते हैं, उनको आप सीरियसली लें, क्यों अभी तक हमने देखा है कि बच्चों को फोर्सफुली कहना पड़ रहा है कि आप वीडियो देखो, हैं, वीडियो पे कमेंट्स करो, अपने नोट्स बनाओ, लेकिन मुश्किल से ट्वेंटी परसेंट स्टूडेंट हैं वो ही अपनी स्टडी के प्रति अभी सीरियस है। और चूँकि ये जो पूरा इस साल का सेशन है थोड़ा डाउन डोल सा रहेगा जब तक कोरोना की कोई वैक्सीन नहीं आ जाती है। तो मेरा विद्यार्थियों से एक बार पुनः रिक्वेस्ट है, पोलाइट रिक्वेस्ट है कि वो व्याख्यान को बहुत सीरियसली सुने और मोबाइल के थ्रू सुने, लैपटॉप के थ्रू सुने और ईयरफोन लगा के सुने, लेकिन कंसंट्रेट माइंड से। ये नहीं हो कि आप नाश्ता कर रहे हैं और साथ में ये वीडियो देख रहे हैं, उस केस में कोई किसी प्रकार का बेनिफिट आपको नहीं होगा। और एक बार मैं पुनः हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से, लोहिया कॉलेज की तरफ से, मेरी तरफ से आप सभी को धन्यवाद प्रेषित करता हूँ। Have a good day, have a great day, thank you very much.